हेलो दिली आज निवीता बाशू आज निवीता बासू डिली के अंदर हैं और उन से आपको भिरू कराएंगे कहाणी घरगर की असास कबोलिंगा होथी और कितने ना जाने λη आज हमको दें चुकिए अज एक ब्यूटी पैजंट यह जो मैंने मैरेड विमन के लिए रखा क्योंकि मैंने हमेशा जो शो बनाए वो मैरेड विमन को लेकर बनाए हैं तो एर मिस्स इंडिया में आशी श्राइजी का यह इनिशेटिव है और पहला कदम के जुड़ने जो मेरा एंजियो है उसके पहली बार हम फ्री ओफ कॉस्ट कर रहे हैं बहुत लोगों को रखा जाता है कि यह एक पैसा बनाने का पॉंजी स्कीम है जहां पे पैसा देके लोग एंट्रीज लेते हैं आपको पता नहीं उसके बाद उसका क्या फ्यूचर है क्रेडिबिलिटी है तो पहला कदम के हम उसे वह प्लाटफॉर्म दे और इसलिए एर मेंसिस इंडिया के लिए माई हाप आए हैं बहुत का मैसे टीवी पर भी हम शो देखते हैं कि जब जितने हमने देखा है सिंगिंग शोज होते हैं उसके बाद इतने पार्टिस्वेंट को आगे बॉलिवोड याट जितने ट जी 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 as a creator as a content writer हमेशा हम लोग obviously हमारे जो लिखित में हम जो भी करते हैं वो audience से हमें मिलता है तो हर participant या हर part of audience जिनको हम मिलते हैं उनसे हमें inspiration मिलती है और जी जो पिछले शहर हुए उनमें कई एक दो लोग ऐसे मेरे जहन में रहे गए हैं जिनका character मेरे माइंड में रहे गया है तो as an actor या as a character तो definitely वो मेरे साथ future में ले के चलूँगे मैं उने दिली के कई बच्चे ऐसा होता है कि direct जहले जाते हैं लेकिन वो गलत हातों में पढ़ जाते हैं कुछ ना कुछ compromising situations होते हैं दिली की खासका लड़कियों के साथ लेकिन direct आपके साथ मिलना हो तो वो किस तरह से contact कर सकते हैं देखे एक्चली मैं अकेली नहीं हूँ वो गलत जो चीजे हैं वो ऐसा नहीं सिरफ दिली में ही होता है बंबई में भी होता है वो हर जगा एक ही चीज है मतलब आपको हमेशा अच्छे और बुरे लोग मिलेंगे बट जैसा कि आपको पता है आपने आजकल credible companies हैं जो अच्छे काम कर रहे हैं आपको directly उनसे contact करना चाहिए होता है कि बीच में coordinators आ जाते हैं गलत claims करते कि आप हमें इतना पैसा दीजे आप ये करिये तो हमें काम मिलेगा मुझे लगता है talent अकेला एक चीज है जिससे आपको काम मिलता है time लगता है आपने इरफान जी को देखा पैतेस में उनको पहला अपना break मिला नवाजुदीन जी को देखा जिन्होंने इतने साल लिये बट अगर आप अपने passion में जुटे रहें और compromise नहीं करें जरूर उसमें time और patience लगता है इसलिए मैं कहती हूँ कि ये एक patience का game है अगर आपको मीडिया में रहना है आज इतना competition है आपने देखा है जब हमने शुरू किया था तो हम लोग के सिर्फ वो आप पर्टिक्लर शोज होते थे जो बहुत टॉप में होते थे अब दस तो GC चैनल्स है दस में अटलीस दस शोज चल रहे है मतलब आप सौ टीवी शोज के साथ कंपीट कर रहे हो तो definitely platform भी है बहुत काम करने के लिए पट competition भी उतना ही है पेर प्रेशर भी उतना ही है तो मुझे यह लगता है कि सिरफ मैं नहीं उनको सही चैनल से जाना चाहिए compromise नहीं करना चाहिए because I think talent only eventually wins कितना satisfaction आपने काफी talent को निकाला है काफी लोगों का carrier भी बना है अभी इस एज पर आके कितना satisfaction है कि मैंने बच्चे भी आप अच्छा तो लगता है जब आप किसी भी कहीं पे भी जाते हैं और आपका नाम अनाउंस करते हैं बोलके कि thanks तो यह लगता है कि चलिए आपने किसी धंग के आदमी को platform दिया क्यों कई बार लोग देते हैं अच्छा दोस है बहुत ही उम्दा सिंगर है इसलिए जब आप टैलेंट राउंड में आते हैं तो आप देखेंगे एटी परसेंट लोग गाना या डांस ही करते हैं तो हम से ज़ादा उनको ये लगेगा कि कोई धंग का जो है जो इसका proper profession का है वो उने जज़ करें तो हमारे अटली सुर्ताल आगे पीछे हो सकते हैं बड़ इनके नहीं मैं बताना चाहूंगा इनके सुर्ताल मुझसे जादा सठीक रहते हैं तो ये तो नहीं बात करें ये प्राइम मिनिस्टर भी बन सकती हैं सब कुछ बन सकती हैं मैं डरता हूं इनके सांब जो परफेक्शन होता हैं चाहें हम आप ऐसे रेपोर्टर हैं याम है से इनके सब करेंड़िया करी हैं कुछ चीज़े वर्क करते हैं कुछ चीज़ों के लिए आप नहीं होते popular बड़ आपको constant support दो अगर आपको कुछ लगता है इनसान में spark है तो मुझे लगता है उसको platform दिया जाना चाहें इंकारिज करने के लिए मैं आप TV पर काफी आप आपके fan भी आपके serial भी देखें तो आज जो देश में जो महौल है जो गुस्सा है उसके बार में क्या कहेंगी क्योंकि TV पर आज जो चलना सब एक ही चीज़ देखते हैं कि किस तरह से जो हमारी जवानों के साथ जो हुआ है पहले तो मैं उन जवानों को सल्यूट करती हूँ कि उन्होंने इतना बड़ा साक्रिफाइज दिया अच्छा नहीं वा पुल्वर्मा अटैक में बट जैसा कि हमने का कि हम उस तिती में नहीं हैं हम एंगर नहीं दिखाना चाहते बिकोज ऑविसली एंगर की लाइन में इन करेंगे लोगों को उतना गुसा नहीं होना चाहिए कि कुछ नहीं हो रहा कुछ नहीं हो रहा कई बर जो टाइम लेके चीजे होती वो जादा अच्छी होती है तो मुझे लगता है हमें पूरा सपोर्ट देना चाहिए उन लोगों को मैं उन CRPF ज़वानों को पूरा मतलब मिस्लीड किया कि वो ऐसी चीज करें तो I think मुझे लगता है more than that हमें अपने यूथ को बहुत जादा जागरूत करना पड़ेगा प्रो इंडियन होने के लिए क्योंकि कहीं पे उन लोग ही मिस्लीड हो जाते हैं और इन चीजों में घुज जाते हैं जो नहीं होना चा देखे मैं दर्शकों को ये बूलना चाहूंगी जैसे मैंने अभी कहा कि दुख की बात इंडिड है और न्यूज होता ही इसलिए है कि आपको इंफॉर्म किया जाए कि देश में क्या हो रहा है बट हमें अपनी कारेज नहीं हारना चाहिए बिकोज हमें सपोर्ट करना चाह और मुझे लगता है कि उनको अपनी होसला नहीं हारना चाहिए सपोर्ट करना चाहिए इंडिया को वी शूद प्रेए फॉर्ल पीपल वो लॉस देर लाइस और बी वेरी वेरी पॉजिटिव क्योंकि कुछ अच्छा ही निकल कराएगा